क्या आप Free Fire गेम खेलते हो? क्या आपका Screen Barber Freez हो जाता है? क्या आपका भी Game Barber रुख जाता है? कोई बात नहीं चिंता मत करो, मैं हूँ ना? तो सबसे पहले मैं आपको बता दू कि मुझे Screen Freeze Problem का Permanent Solution मिल गया है और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप Screen Freeze Problem या Game Freeze Problem को कैसे ठीक कर सकते हो और अगर आप ये सोच रहे हो कि इस वीडियो में मैं आपको Free Fire Game का Data Clear करने के लिए कहूँगा तो गाइस ऐसा कुछ नहीं है इस वीडियो में मैं आपको बस एक छोटी सी सिंपल से ट्रिक बताने वाला हूँ और उस ट्रिक को अपलाई करने के बाद आपका जो Free Fire Game है वो कभी भी Freeze नहीं होगा और उसके बाद आप अपने Free Fire Game को अराम से खेल पाओगे तो अगर आप उस ट्रिक के बारे में जानना चाहते हो तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देखना तो चलो अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गाइस चलो अब मैं आपको बताता हूँ कि आप Screen Freeze प्रोबलम को कैसे ठीक कर सकते हो तो सबसे पहले आपको अपने फोन के Home Screen पर आ जाना है और आज चलो के जितने भी Mobile Phones होते हैं उन सब में एक ना एक Game Booster App तो होता ही है तो जैसे मेरा Oppo का फोन है तो यहाँ पे एक Game Booster App है जिसका नाम है Game Space तो अगर आपके पास MI का फोन है तो उसमें भी Game Booster App होगा और उसका जो नाम होगा वो होगा Game Turbo तो जैसे मेरे फोन में यह Game Booster App है जिसका नाम है Game Space तो आपके फोन में जो भी Game Booster App है सबसे पहले आपको उसे Open कर लेना है तो यहाँ पे मैंने अपने Game Booster App को Open कर लिया है उसके बाद आपके फोन में जितने भी Game सूंगे वो यहाँ पे आपको दिख जाएंगे तो मेरे फोन में अभी तो एक ही Game में Free Fire तो यहाँ पे वो सो हो रहा है तो अब आपको क्या करना है तो गाइस अभी जो मैं आपको बताने वाला हूँ इसको ध्यान से देखना तो देखो अब आपको सबसे पहले अपने Free Fire गेम पे ऐसे Long Press करके रखना है उसके बाद यहाँ पे आपके सामने तीन ओप्षन आएगा पहला एप इनफो दूसरा अनिस्टोर तीसरा रिमूफ फ्रोम गेम इस्पेस तो अब आपको यहाँ पे जो तीसरा वाला उप्षन है रिमूफ फ्रोम गेम इस्पेस तो अगर आप में यहाँ पे अलग उप्षन आ रहा है जैसे रिमूफ फ्रोम गेम बूस्टर बतलब ऐसा आरा होगा Remove from तो आपको उस वाले option पे click करना है आपको यहाँ पे Uninstall नहीं करना है आपको यहाँ पे Remove from, Game Booster या फिर Game Space उस वाले option पे click करना है तो जैसे मैं यहाँ पे remove कर देता हूँ तो guys उसके बाद आपको यहाँ पे remove पे फिर से click करना है तो जैसे ही आप यहाँ पे remove पे click करोगे तो आपका जो free fire game है वो game booster application में से remove हो जाएगा और इससे आपका कोई भी खत्रा नहीं है अगर आप यह सोच रहे हो कि इससे आपकी ID बैन हो जाएगी तो ऐसा कुछ भी नहीं है